त्योहारों की भागदौड़ में हमें मिठाइयाँ भी बनानी हैं, स्नैक्स भी बनाने हैं, घर की सफाई भी करनी है, साथ ही शॉपिंग शुरू हो जाती है। तो इन सारी भाग दौड़ में ऐसे hacks हमें बहुत काम आते हैं जो हमारे काम को आसान बना देते हैं, हमारी रेसिपी को हेल्दी और क्विक बना देते हैं।
Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कुछ kitchen tips. उम्मीद करती हूँ आपके लिए ये हेल्पफुल रहेंगी, आपको पसंद आएंगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहली चीज़ जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो है एक सिंपल सी आलू की रसे वाली सब्ज़ी, जिसे हम प्याज और लहसुन के बिना बनाएंगे और इसे आप फास्ट में भी खा सकते हैं। तो ये है आलू की रसे वाली सब्ज़ी। इसके लिए मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है, उसमें डाला है जीरा, जीरे के साथ अदरक और मिर्च इसमें डाली है। अगर आप लहसुन और प्याज नहीं डाल रहे हैं तो उसमें अदरक अच्छी क्वांटिटी में डालें ताकि टेस्ट आए। इसके बाद इसको मैंने भून लिया था और इसमें डाला है टमाटो। तो दो मीडियम साइज़ के टमाटो मैंने चॉप करके डाल दिए हैं। साथ ही मैंने ऐड किया है नमक, हल्दी, मिर्ची, धनिया भी इसमें ऐड कर दिया है। इसको कवर करके जब तक कि हमारे टमाटो सॉफ्ट नहीं हो जाते अच्छे से कुक किया है। उसके बाद इसमें मैंने मैश करके बॉइल्ड पोटैटो ऐड कर दिए थे और उसको भी अच्छे से भून लिया था। और जब पोटैटो हमारे अच्छे से भून जाएं उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है पानी ताकि ये ग्रेवी वाले बने। और एक दो बॉईल आने के बाद इसके ऊपर हम हरा धनिया डाल देंगे। और इस रेसिपी को आप पूरी के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही अच्छी लगती है। साथ ही त्योहारों में आप काफ़ी सारी चीज़ें बनाते हैं तो ये सिंपल से अगर ग्रेवी वाली सब्ज़ी आप साथ में रख दें तो आपकी थाली में चार चांद लग जाएंगे। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट जो टिप है वो मैं ज़रूर फॉलो करती हूँ स्पेशली त्यौहार के सीज़न में, वो है चटनी क्यूब्स बनाकर रखना। क्योंकि अक्सर होता है अगर हमने कुछ चीज़ बनाई है उसके साथ हमें चटनी सर्व करनी है तो कई बार धनिया नहीं मिलता, कई बार टाइम पे पुदीना नहीं मिलता और कई बार हम भूल जाते हैं जल्दी जल्दी में। तो अगर आप एक हफ्ते पहले भी इस तरह से चटनी बनाकर उनको इस तरह से क्यूब में सेट कर देंगे तो अगर आपके पास धनिया पुदीना आ जाता है तो आप चटनी फ्रेश बना सकते हैं। इन केस नहीं आता है तो आपके पास ये ऑप्शन रहेगा कि आपने क्यूब्स बनाकर रखे हैं, इन क्यूब्स को आप जस्ट फ्रीज़ कर लें और उसके बाद जब आपको ज़रूरत हो तो आप निकालें और उनको यूज़ कर सकते हैं। इसीलिए मैं थोड़ी सी क्वांटिटी में ज़रूर बना कर रखती हूँ चटनी इस तरह से। इन केस मेरे पास कभी पुदीना और धनिया नहीं है तब ये बहुत काम आते हैं। इसको आप थिक धनिया पुदीने का थिक पेस्ट बनाकर भी रख सकते हैं और जब आप अपनी चटनी बनाएं तो उसमें आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं कि हर बार आप चटनी स्टोर करके ही रखें, बट अगर थोड़ी सी रखते हैं तो कई बार ना मिलने पर वो बहुत ज़्यादा काम आती है। नेक्स्ट मैं आपके साथ एक नमकीन मिक्सचर शेयर कर रही हूँ, जिसे अगर आप बना कर रखते हैं तो आपको बाहर से नमकीन लेने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं मैंने, इसमें मखाने, काजू, बादाम, नारियल और मूँगफली ली है।
पोहा और मूढ़ी ली है, यहाँ पे कॉर्नफ्लेक्स हैं, किशमिश हैं और ये है रोस्टेड चना जिसको हम चटनी में यूज़ करते हैं, तो ये मैंने यहाँ पे लिया है। तो सबसे पहले एक मसाला बना लेते हैं। इसमें हल्दी डाली है मैंने, रेड चिली पाउडर डाला है, चाट मसाला और जीरा पाउडर मिक्स करके डाला है। इसके बाद इसमें डाल दिया है नमक और चुटकी भर इसमें डालेंगे सिट्रिक एसिड और इसके बाद एक चम्मच मैंने इसमें डाला है पाउडर शुगर। इसको आप अच्छे से मिक्स कर दें। ये हमारा बहुत ही टेस्टी सा मसाला रेडी हो गया है जिसे आप नमकीन के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। तो इसको आप बनाकर भी रख सकते हैं और रायते के ऊपर भी बहुत अच्छा लगता है ये मसाला, बट उसमें सिट्रिक एसिड नहीं डालिएगा। यहाँ पर मेरे पास करी पत्ता फ्रेश नहीं था तो मैंने अलग से इस तरह से लिया है। यहाँ पर सबसे पहले हम करेंगे कढ़ाई को हीटअप। यहाँ पे हम डीप फ्राई नहीं करने वाले हैं किसी भी चीज़ को, जैसे मार्केट में जो नमकीन मिलती हैं उसमें हर चीज़ डीप फ्राइड रहती है। तो यहाँ पे जस्ट थोड़ा सा ऑयल डालकर मैं सारे जो ड्राई फ्रूट्स हैं मेरे पास उनको सेक लूँगी पहले। तो जो ड्राई फ्रूट, जैसे मैं आपको हमेशा ही बोलती हूँ कि जो सिकने में ज़्यादा टाइम लगता है जिनको, उनको पहले डालें और ऐसे ऐसे करके सीक्वेंस में आप उनको भून सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने नारियल और काजू को इस तरह से रोस्ट किया है। और ड्राई फ्रूट्स को जब हम घी में भूनते हैं तो उनमें काफ़ी अच्छा फ्लेवर आ जाता है। इसके बाद मैंने मखानी, काजू, बादाम भी ऐड कर दिए हैं और इसमें जो मैंने सनफ्लावर सीड लिए थे वो भी मैंने ऐड कर दिए हैं। तो आप में सीड्स, नट्स जो भी हैं वो डाल सकते हैं। अब इसको अच्छे से मसाले के साथ मैं कोट कर लूँगी। थोड़ा-थोड़ा मसाला हम बीच-बीच में डालते रहेंगे जैसे जैसे हम भूनते जाएंगे, क्योंकि गर्म है और इसमें हल्का सा घी भी कोटेड है तो वो अच्छे से मसाले को पकड़ लेगा। इसके बाद जो चने थे वो ऑलरेडी रोस्टेड हैं, बट यहाँ पे घी में मैं इनको इस तरह से सौटे कर रही हूँ ताकि इनके ऊपर भी एक अच्छा सा रोस्ट वाला फ्लेवर आ जाए। इसके बाद इसको भी निकाल लेंगे हम बोल में। तो ये देखिए इस तरह से चने भी निकाले और उसमें तेल बिल्कुल कम हो गया है। तो अभी हमें पोहा और मूढ़ी को भी फ्राई करना है, तो उसके लिए मैं बिल्कुल भी इसमें ऑयल या घी नहीं डालने वाली हूँ। इसको ऐसी ही हम आंच पर सेक लेंगे कोरा ही। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने पोहा डाला है। पोहा एकदम क्रिस्प हो जाता है, खड़ा खड़ा सा, उस तरह से हमें करना है। जस्ट एक दो मिनट ही लगते हैं इसको करने में। तो कढ़ाई हमारी एकदम गर्म है तो एकदम कम टाइम लगेगा। बस इस तरह से हमने सारी चीज़ों को अच्छे से ये भून लिया है। मूढ़ी को मैंने लास्ट में इस तरह से डाला है ताकि इसमें भी अच्छा सा क्रंच आ जाए। बेसिकली इनको हमने रखा होता है घर पे तो फिर थोड़ा सा मॉइस्चर आ ही जाता है, उसके लिए इनको भूनना बहुत ज़रूरी है। तो डीप फ्राई की ज़रूरत नहीं पड़ती है नमकीन में, आप इस तरह से इनको रोस्ट कर सकते हैं। आप इन सारी चीज़ों को हल्का सा घी लगा के अवन में भी रोस्ट कर सकते हैं, बट यहाँ पर मैं इनको ऐसे ही कढ़ाई में भून रही हूँ। अभी देखिए हमारी मूढ़ी भी भून कर रेडी हो गई है, मुरमुरा जिसे कहते हैं, इसको हम निकाल लेंगे बोल में। और अब जो सारा मसाला हमारे पास है उसको हम इसमें के ऊपर थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे। कॉर्नफ्लेक्स और किशमिश को मैंने नहीं भूना है, उसको हम एज it is इसके ऊपर ऐड करेंगे क्योंकि वो वैसे भी क्रिस्प है और किशमिश को हमने मिठास के लिए इसमें ऐड किया है तो उसको भी एज it is हम यूज़ करेंगे। तो ये देखिए इसको हमने अच्छे से मिक्स दे दिया है, मसाला इसके ऊपर अच्छे से डाल दिया है। सारी चीज़ों को लेयर में आप मसाला डालें और फिर सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें। तो ये हमारा रेडी हो गया। इसमें आप तड़का भी लगा सकते हैं करी पत्ता का, बट मैंने ये सारी चीज़ें ऐसे ही मिक्स कर दी थी और ऐसे ही काफ़ी टेस्टी लग रही थी। अगर आप चाहें तो उसमें ऊपर से करी पत्ता वाला तड़का भी लगा सकते हैं, हल्का सा ऑयल डालकर। बेसन के लड्डू ऑलमोस्ट सभी के फेवरेट होते हैं, बट इनको बनाने में जो टाइम जाता है उसको बचाने के लिए आप ये हैक यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर ये रोस्टेड चना जो कि मैंने अभी नमकीन में भी डाला था, वही मैंने लिया है और ये लगभग एक कप मैं लूँगी और इसको मैं अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। तो ये इस तरह से मैंने इसको रोस्ट नहीं करना, ये रोस्टेड ही होते हैं। तो जो बेसन को भूनने का टाइम हमारा होता है ना, वो बच जाता है और बहुत जल्दी ये रेसिपी हमारी रेडी हो जाती है। इसको आप विदाउट फायर भी बना सकते हैं, बट घी अभी थोड़ा सा जमा हुआ है। अगर आपके यहाँ पे गर्मी है तो आप इसको ऐसे भी बना सकते हैं और बिना फायर पे रखे हुए भी इसको आप बना सकते हैं, क्योंकि चने को भूनने की ज़रूरत नहीं होती। घी को गर्म करके उसमें मैंने अच्छे से इस चने के मिक्सचर को भून लिया था। उसके बाद इसको हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे बूरा। लड्डू जब भी आप बनाएं तो उसमें बूरा ऐड करें। अगर आप इसके बर्फ़ी बना रहे हैं तो उसमें आप चीनी की चाशनी बनाकर ऐड करें, काफ़ी डिफरेंस आता है रेसिपी में। तो ट्राई ज़रूर करके देखें इस तरह से। बस बूरे को इसमें मिक्स कर देंगे और इसके लड्डू बांध लेंगे। तो ये देखिए अभी ठंडा हो गया है, होल्ड हो रहा है ईजिली। तो बस अब इसके मैं लड्डू बांध लूँगी। ये पूरी रेसिपी अगर आपको देखनी है तो मैंने लास्ट ईयर शेयर की हुई है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। बहुत ही अमेजिंग लड्डू बनते हैं, आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। अगर आपने भी अभी तक मिठाइयाँ नहीं बनाई हैं और आप क्विक रेसिपी देखना चाहते हैं तो इससे पहले वाला वीडियो है, उसमें मैंने आठ रेसिपी शेयर की हैं मिठाइयों की, आप उसे ज़रूर चेक कीजिएगा। यहाँ पर मैं बना रही हूँ मिक्स ड्राई फ्रूट लड्डू, जिसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी पिछले वाले वीडियो में शेयर की हुई है। यहाँ पर मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि जब आप इसका मिक्सचर बना लें, इसमें हम मीठा नहीं डालते हैं, इसमें हम खजूर का यूज़ कर रहे हैं। इसमें फ्लेवर के लिए आप सिनेमन ज़रूर डालें, सिनेमन का इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। मैंने जो फर्स्ट आपके साथ शेयर किया था वो मेरे घर में ख़त्म हो चुके हैं, मैं दोबारा ये लड्डू बना रही हूँ क्योंकि इतने टेस्टी लगते हैं। तो इस लड्डू में मैंने सिनेमन ऐड किया है। आप थोड़ी सी ब्लैक पेपर या सौंठ भी डाल सकते हैं, तो काफ़ी अमेजिंग लगते हैं ये लड्डू। नेक्स्ट टिप एक क्लीनिंग टिप है, जिसमें हम अपने सैंडविच मेकर को किस तरह से क्लीन कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं, इसको जब मैं क्लीन कर रही हूँ तो इसमें काफ़ी सारा घी जमा हुआ है, तो ये क्लीन करना ऐसे आसान नहीं रहता है। तो इसके लिए आप क्या करें, स्विच को ऑन कर लें और सैंडविच मेकर को थोड़ा सा हीटअप होने दें। हीट होगा तो इसमें जितना भी ये घी वगैरह लगा हुआ है ना, वो थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगा और आपको इसको क्लीन करना बहुत आसान होगा। स्विच को मैंने ऑफ़ कर दिया है। अब बस टिश्यू पेपर लेके आप इसको अच्छे से वाइप कर सकते हैं। वैसे मैंने आपके साथ शेयर किया है कि आप इको बेक की शीट इसके बीच में लगा सकते हैं, तो उससे आपका सैंडविच मेकर ख़राब नहीं होता है। पर कई बार होता है हम जल्दी में होते हैं, हमने डायरेक्टली यूज़ किया, तो इस तरह से आप क्लीन कर सकते हैं। बहुत ही ईजिली क्लीन हो जाता है और काफ़ी कन्वीनियंट भी रहता है।
लास्ट में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही हेल्दी स्नैक्स आइडिया जो कि हम बनाएंगे आटे और बेसन के साथ।
जनरली मार्केट में जो भाकरवड़ी मिलती है वो मैदे की बनी होती है, बट यहाँ पर हम बेसन और गेहूं का आटा यूज़ करने वाले हैं। तो एक एक कप दोनों लिया है मैंने। इसमें हम नमक ऐड कर देंगे और इसको एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे।
इसमें हम मोइन लगाएंगे, तो मोइन लगाने के लिए इसमें हम यूज़ करेंगे रिफाइंड ऑयल, जिसको मैंने हीटअप करने रखा हुआ है। अभी मैंने इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी, अजवाइन और हल्दी डाल दी है। इसके बाद इसमें मैंने वन फोर्थ कप ऐड किया है गरम ऑयल। आप रिफाइंड ऑयल, घी, बटर कुछ भी ले सकते हैं, बट ये गरम होना चाहिए। इससे बहुत ही अच्छे से इसमें मोइन लगता है और ये जो हमारी भाकरी बनेगी वो बहुत क्रिस्प बनेगी। इसके बाद इनको हाथों के बीच में इस तरह से रगड़ लेंगे ताकि जो ऑयल या घी है वो अच्छे से कण कण में लग जाए। इसके बाद इसको मुठिया बांध लेंगे। अगर ये बनता है तो बस ये रेडी है डो बनाने के लिए। इसके बाद हल्का गर्म पानी से इसका हम डो बना लेंगे। टाइट ही डो बनाएंगे, जैसे मटरी वगैरह का हम बनाते हैं बिल्कुल वैसा ही डो बनाकर रेडी कर लेंगे। उसके बाद इसको हम कवर करके रखेंगे दस मिनट के लिए। जब तक हमारा डो रेस्ट करता है हम इसकी स्टफिंग बना लेते हैं। इसमें बहुत हैवी स्टफिंग नहीं होती बट बहुत चटपटी होती है। तो इसमें हम थोड़ा सा मोटा धनिया, जीरा, सौंफ, काली मिर्च, लौंग, इसको हम बारीक बारीक पीस लेंगे। आप चाहे तो रोस्ट करके पीस सकते हैं। उसके बाद एक पैन को मैंने हीटअप किया है, ऑयल डाला है उसमें और ये जो पिसा हुआ मसाला था उसे मैंने ऐड किया है। साथ ही डाला है नमक। इसके बाद इसमें हमने एक चम्मच बेसन डाला है। बहुत ही कम क्वांटिटी में ये मसाला हमें चाहिए। इसमें हम थोड़े से तिल भी ऐड कर देंगे और उसको अच्छा सा एक मिक्स दे देंगे। कलर के लिए इसमें मैंने देगी मिर्च डाल दी है और थोड़ी सी हल्दी और ऐड की है इसमें मैंने। इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे थोड़े से पॉपी सीड और अब मैंने ऐड किया है चाट मसाला। तो फ्लेवर आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। इसमें थोड़ा सा अच्छा सा क्रंच आए उसके लिए मैंने थोड़ी सी भुजिया भी ऐड कर दी है और ये मिक्सचर हमारा रेडी है। साथ ही मैंने जो हम चटनी बनाते हैं सौंठ वाली वो यूज़ की है इसके लिए। आप कोई भी और चटपटी चटनी का यूज़ में कर सकते हैं। इसके बाद इसमें से एक पोर्शन लिया है और इसको इस तरह से राउंड बेल लिया है। इसमें हमारा आटा और बेसन है तो ये बहुत एकदम परफेक्ट राउंड नहीं बनता है, तो उसको मैंने इस तरह से स्क्वायर पीस में कट कर लिया है। जो ब्रोकन साइड थी वो मैंने हटा दी। इसके बाद मैंने इसमें ये सौंठ लगा दी है और जो मसाला मैंने बनाया था उसको मैंने इसके ऊपर डाल दिया है इस तरह से। और अब इसको छोटा छोटा सा करके रोल बना लेंगे। तो टाइट रोल बनाना है ताकि सारी चीज़ें इंटैक्ट रहें। ये मैं आपको एक दूसरा दिखा देती हूँ। तो इस तरह से मैंने पहले ये चटनी लगा दी, इसके बाद ये मसाला इसके ऊपर अच्छे से प्रेस करते हुए रख दिया है। इसके बाद साइड से उठाएंगे और बिल्कुल हल्का हल्का सा इसको रोल करेंगे और साइड से सील कर लेंगे। इसके बाद इसी तरह से हम सारे बना कर रखेंगे और इनको कम से कम आधा घंटा आप फ्रिज में इसी तरह से रेस्ट करने दें और उसके बाद एक शार्प नाइफ से इसको इस तरह से कट कर लेंगे। तो ये देखिए पिनव्हील की तरह ये हमारे रेडी हो गए हैं। ये मैदा नहीं है इसमें, तो ये थोड़े से कट कट आपको दिखाई देंगे, बट ये फ्राई होने के बाद बहुत अच्छे लगते हैं, काफ़ी क्रिस्प बनते हैं। इसके बाद इनको हाथों की हेल्प से इस तरह से प्रेस कर देंगे तो थोड़े से फ्लैट ही हो जाएंगे और थोड़े साइज़ में बड़े भी हो जाएंगे। तो ये देखिए सारे मैंने इस तरह से फ्लैट कर लिए हैं। इसके बाद भी चाहे तो आप इनको रेस्ट करने रख सकते हैं और उसके बाद एक साथ इनको फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पर गर्मा गर्म तेल है हमारा, इसमें हम इनको फ्राई कर लेंगे। तेज़ गर्म ऑयल में पहले डालें, उसके बाद आंच को कम कर लें और आप देखिए कितना बढ़िया ये सिक्कर आया है। मसाले भी बहुत अच्छे से चिपक जाता है क्योंकि हमने इसको 10-15 मिनट रेस्ट भी कराया, उसके बाद प्रेस किया है इनको। तो बस इसी इस तरह से इनको गर्म तेल में हम तल लेंगे।
तो ये हमारी मसालेदार भाकरवड़ी बनकर रेडी हैं। काफ़ी क्रिस्प और टेस्टी लगती हैं ये।
काफ़ी क्रिस्पी बनती हैं और आटे से बनी हैं तो काफ़ी हेल्दी हैं। इन्हें आप एक हफ्ते तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो कैसी लगी आज की टिप्स आपको? उम्मीद करती हूँ पसंद आई होंगी और आपके लिए हेल्पफुल रहेंगी। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.